नमस्कार, बहुत स्वागत है एक बार फिर से ज्योतिष गुरु लाइव में आपका। मित्रों, हम उन्हीं प्रश्नों का जवाब देंगे जो सुबह छह बज के पैंतीस मिनट पर ज्योतिष गुरु की लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से आपने हमारे साथ साझा की है। सिलसिला करते हैं शुरू अपने प्रश्नों को लेकर। अमरेश कुमार जुड़े हैं, बहुत स्वागत है आपका। और ये कह रहे हैं कि इनकी दुकान में इन्हें बहुत घाटा हो गया है, नुकसान हो गया है, ये कोई उपाय जानना चाहते हैं। देखिए अमरेश, वर्तमान समय में मैं आपको बता दूं, आपका जो जन्मांक है इकतीस मार्च दो, माफ कीजिएगा, इकतीस मार्च 1960, जन्म समय सुबह छह बज के तीस मिनट, दरभंगा, बिहार। देखिए, मेष लगन की आपकी पत्रिका, वृषभ आपकी राशि है। वर्तमान समय में आपके लग्न में सूर्य, राहु, बृहस्पति और बुध की युति है, तो ये नुकसान का योग यहां पर मुझे दिखाई दे रहा है, लेकिन आपको घबराना नहीं है वर्तमान स्थिति को लेकर। हो सके तो पीपल के छोटे-छोटे दो पौधे आप किसी विष्णु मंदिर में लगाइए, बृहस्पतिवार का आप व्रत रखिए और अपने माथे पर प्रतिदिन लाल चंदन का तिलक करके सुबह के समय हनुमान चालीसा का पाठ करना शुरू कर दीजिए। आने वाले सितंबर 2023 तक आपकी कुछ नुकसान की भरपाई भी होगी, निश्चिंत रहें। अगले व्यूअर का प्रश्न लेते हैं मित्रों। कोमल हैं, बहुत स्वागत है आपका कोमल। और ये कह रही हैं कि मेरा भविष्य कैसा रहेगा गुरुजी, शादी का योग है या नहीं और संतान सुख मिलेगा कि नहीं। देखिए, सबसे पहले आपको मैं बता दूं कोमल, पहले विवाह होने दीजिए, उसके बाद ही संतान की उम्मीद करिएगा आप। और यहां पर आपके जन्मांक अनुसार मुझे आपका जो है डाटा जो है ये डाल के तैयार करना है, फिर आपको मैं बताता हूं कि किस तरीके की आपकी पत्रिका है और कब आपका विवाह होगा। देखिए कोमल, यहां पर आपकी पत्रिका तैयार हो गई है। वृश्चिक लगन की पत्रिका, स्वराशि का मंगल लगन में, पंचम भाव का स्वामी अपने से द्वितीय होकर नीच के बृहस्पति के साथ बैठा है। एक तो कुंडली के अंदर प्रेम विवाह का योग नहीं है, माता पिता की मर्जी के हिसाब से ही आप विवाह करिएगा, कुंडली मिलान करके ही विवाह करिएगा। भविष्य के अंदर स्वास्थ्य को लेकर हो सकता है कि आप एनीमिक हो जाएं, ब्लड की थोड़ा सा कमी हो जाए, तो आप इस समय अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। सिंह राशि की हैं आप, भगवान सूर्य को जल अर्पित करना शुरू कर दीजिए। संतान उत्पत्ति का भी आपने प्रश्न हमारे साथ साझा किया है, तो आपको बता दूं कि बृहस्पति पंचमेश होकर, कारक होकर नीच के शनि के साथ बैठ गया है, तो संतान उत्पत्ति में हो सकता है थोड़ा सा विलंब हो या कोई बाधा आए। उस समय आपको श्री हरि की उपासना जरूर करनी है। मित्रों, अगले व्यूअर की ओर चलते हैं और अपने प्रश्न को आगे बढ़ाते हुए गोधरा से जूही जुड़ी है, बहुत स्वागत है आपका।
ये कह रहे हैं कि एजुकेशन के फील्ड में करियर कैसा रहेगा, ये जानना चाहते हैं। जो ही देखते हैं आपकी कुंडली के अंदर बृहस्पति और पंचम भाव की स्थिति कैसी है और पंचमेश की स्थिति कैसी है, ये कुंडली का पांचवा भाव आपको बताएगा। 30 मई 2002 और सुबह 10 बजे का आपने हमें जन्म समय बताया है। ये आपकी पत्रिका तैयार हो गई। देखिए जो ये यहाँ पर बहुत अच्छा ये योग बना हुआ है, लेकिन आपको प्रयास लगातार करने हैं, क्योंकि वर्तमान समय में आप उतरती हुई शनि की साढ़े साती के प्रभाव में। कर्क लगन की आपकी पत्रिका, मकर आपकी राशि है, सूर्य बुध और शनि का संबंध कुंडली के पांचवें भाव से है, तो अपने प्रयासों को अथक करने के लिए तेज आप इन प्रयासों को कर लीजिएगा। हो सके तो सवा पांच से सवा छह रत्ती तक का एक शुद्ध आप पुखराज पहन लीजिए, आपकी समस्या हल हो जाएगी और इसी फील्ड में आप अपना करियर बनाएं तो लाभ मिलेगा। हरिकरण जुड़े, बहुत स्वागत है आपका। और ये कह रहे हैं मेरी सरकारी नौकरी कब लगेगी और फ्यूचर मेरा कैसा रहेगा। हरिकरण जी, आपकी पत्रिका भी इस समय तैयार हो रही है और उसी के बाद आपको बताएंगे। एक बज के चालीस मिनट सुबह का आपने एएम का मुझे समय दिया है, लुधियाना जन्म स्थान। देखिए हरिकरण, कर्क लगन की पत्रिका, कर्क आपकी राशि, वर्तमान समय में आप भी ढैया के दुष्प्रभाव में हैं, तो ऐसे समय लापरवाही आपको नहीं करनी है, आलस्य त्याग दीजिए, भगवान शिव की उपासना करिए, नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करिए और 8 से 10 रत्ती तक का एक शुद्ध मोती आप पहन लीजिए। गुरु और शनि की युति कुंडली के एकादश भाव में है और द्वितीय सूर्य अपने से द्वितीय होकर कुंडली के तीसरे भाव में बैठकर भाग्य स्थान से संबंध बना रहे हैं। सरकारी नौकरी की प्राप्ति की संभावनाएं बहुत प्रबल हैं। हो सके तो आप एक माणिक भी धारण करिएगा और इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। अगर आप माणिक धारण ना कर पाएं तो सूर्य अष्टांग गुटिका आपको धारण करना है, लाभ बहुत होगा। कौशल जुड़े हैं, बहुत स्वागत है आपका। और ये कह रहे हैं कि नौकरी मेरी जो अभी कर रहा हूं वो रहेगी या चली जाएगी, मार्गदर्शन कीजिए।
देखिए कौशल जी, मैं आपको बता दूं, वर्तमान समय में कुंडली में सूर्य, राहु, गुरु और बुध की युति है, तो थोड़ा सा अपनी नौकरी को बचाने का प्रयास करिएगा। एक छोटी सी गलती आपकी नौकरी ले जा सकती है, तो आपको बचना है लापरवाही से, आपको बचना है छोटी-छोटी गलतियों से। वर्तमान समय में इन चार ग्रहों की युति आपकी नौकरी को क्षति पहुंचा सकती है, नुकसान पहुंचा सकती है। क्या करना है उपाय? भगवान सूर्य की उपासना करनी है, जरूरतमंद लोगों को अन्न, गेहूं यानी कि और गुड़ का दान करना है और अपने माथे पर केसर का तिलक प्रतिदिन करना है। आने वाला समय आपके लिए ठीक हो जाए तो हर अमावस्या पर और हर पूर्णिमा पर जरूरतमंद लोगों को दान जरूर करिए। मोनिका पुरी जुड़ी है, बहुत स्वागत है आपका मोनिका जी। ये कह रहे हैं कि इनकी शादी नहीं हो पा रही है, कब तक ये योग होगा? 11 जुलाई 1983 रात को ग्यारह बज के तेरह मिनट का आपका जन्म है और दिल्ली आपने जन्म स्थान बताया है। देखिए मोनिका, यहां पर क्यों विवाह नहीं हो पाया, सबसे पहले आपको यह जानने का प्रयास करना चाहिए। मीन लगन की आपकी पत्रिका है, सप्तम भाव, भावेश और कारक, ये जिम्मेदार होते हैं किसी भी भाव के फल को देने के लिए या ना देने के लिए। मीन लगन की आपकी पत्रिका, सप्तम भाव का स्वामी है बुध और राहु के साथ, सूर्य के साथ वो पीड़ित हो चुका है और अस्त हो चुका है। तो ऐसे में आप अपनी कुंडली के सातवें भाव से संबंधित ग्रह के मंत्र का जाप करिए। ओम बुम बुद्धाय नमः मंत्र का आपको जाप करना होगा, क्योंकि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो यह भाव बहुत ज्यादा कमजोर है, इसी के कारण आपके विवाह में समस्या आ रही है। माथे पर केसर का तिलक करिए और किसी योग्य विद्वान की सलाह से मंगला गौरी के व्रत करना आप आरंभ कर दीजिए, आपकी समस्या हल होगी। लेकिन जब आपकी ये समस्या हल हो जाए तो आप किसी जरूरतमंद कन्या के विवाह में कुछ कपड़े, कुछ पैसे, कुछ अन्न देकर उसकी मदद जरूर करिएगा। कुंडली में वर्तमान समय में शुक्र में राहु का अंतर है। आने वाले, आपको समय बताते हैं कि आने वाले 14 जुलाई 2023 के बाद विवाह के योग प्रबल हैं, निश्चिंत रहिए। एक और व्यूअर हमारे साथ जुड़े हैं, मीनाक्षी जी, बहुत स्वागत है आपका और इनके प्रश्न का भी हम जवाब देते हैं। इनका जन्मांक तैयार कर लेते हैं। 23 जनवरी 1998, देखिए मोनिका जी, आप माफ कीजिएगा, देखिए मीनाक्षी जी, आपने हमें सिर्फ जन्म का, माफ कीजिएगा, आपने पूरी डिटेल, हाँ जी हाँ, दे दी है। दस बज के दस मिनट आपने जन्म का समय बताया है और मीनाक्षी जी ये आपकी पत्रिका तैयार हो गई। मीनाक्षी जी का सवाल है कि मैं सीए कब तक बन पाऊंगी और मुझे नौकरी में सफलता कब मिलेगी। देखिए मीनाक्षी, सबसे पहले आपको बताऊं कि कन्या लगन की आपकी पत्रिका बुध और शुक्र की युति कुंडली के चौथे भाव में होकर दशम से संबंध बना रही है। यहां सूर्य आपकी कुंडली के अंदर पंचम भाव में है, चंद्रमा वृश्चिक राशि में है, मंगल गुरु केतु की युति आपकी कुंडली के छठे भाव में। देखिए यहां पर सीए बनने का मुझे योग जो है थोड़ा सा कम दिखाई देता है। सीएस आप बन सकती हैं, लेकिन आपको उसके लिए भी बहुत प्रयास करने होंगे, क्योंकि वर्तमान समय में तो आप शनि की ढैया के प्रभाव में है, राशि से चौथे भाव में, आपकी कुंडली के छठे भाव में यानी कि शनि का गोचर है। तो आपको क्या करना है, आपको हो सके तो एक सवा छह से सवा सात रत्ती तक का शुद्ध आप पन्ना रत्न धारण करिए, लाभ मिलेगा। और बुधवार के दिन हो सके तो थोड़ी सी जीव जंतुओं की सेवा करिए, पक्षियों की सेवा करिए। आजकल गर्मी है तो उनके दाने और पानी की व्यवस्था कर दीजिए। ये छोटे छोटे उपाय यदि आपने अपनाए तो लाभ की प्राप्ति निश्चित तौर पे होगी। एक अगले व्यूअर की ओर बढ़ते हैं और इनका डेट ऑफ बर्थ नहीं है, इनकी शादी हो गई है और इनसे जिनका विवाह हुआ है उनका नाम अनुपम है, तो कुछ जानना चाहते हैं। देखिए मैं आपको बता दूं कि जो आपने जन्मांक हमारे साथ साझा किए हैं, ना तो उसमें अपना आपने जन्म स्थान हमें बताया है, ना जन्म का समय बताया है। तो ऐसे में हमें समय भी चाहिए, स्थान भी चाहिए। आपके प्रश्नानुसार मैं आपको बताने का प्रयास करता हूं कि आपने जो प्रश्न किया है वो प्रश्न कुंडली से ही देख पाते हैं। देखिए यहां पर सूर्य बुध राहु और गुरु की युति है मेष राशि में और स्वराशि का चंद्रमा है, तो बहुत ज्यादा संबंधों में आपके दरार ना आए, खटास ना हो, इसके लिए आपको एक छोटा सा उपाय करना है कि भगवान विष्णु की उपासना करनी है, वो भी सुबह के समय। क्या करेंगे आप? भगवान विष्णु के 108 नामों का जाप करिए, पीली मीठी वस्तु का दान कर दीजिए ताकि आपके संबंधों में मधुरता बनी रहे।
सुरेश शर्मा जी जुड़े हैं, बहुत स्वागत है आपका। ये कह रहे हैं मेरे भविष्य के बारे में बताइए। सुरेश शर्मा जी, आपका जन्मांक भी हम तैयार कर लेते हैं और आपको बताते हैं कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना। सुरेश जी, आपके जन्मांक के हिसाब से सबसे पहला काम आपको अपनी सेहत को ठीक करना है। आने वाले अगस्त 2023 तक पेट की समस्या मुझे कुछ नजर आ रही है, तो इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। एक बात और, आने वाले समय के अंदर आपको लाभ की प्राप्ति हो जाए, भविष्य में कोई टेंशन ना रहे, तो आप सुबह के समय दुर्गा चालीसा या दुर्गा सप्तशती का पाठ करना शुरू कर दीजिए, आपके रुके हुए और बिगड़े हुए कार्य बन जाएंगे। वंदना चौधरी जुड़ी हैं, बहुत स्वागत है आपका। ये कह रहे हैं कि मेरी सरकारी नौकरी कब तक लगेगी। देखते हैं वंदना जी का जन्मांक तैयार करके। देखिए वंदना जी, वृश्चिक लगन की आपकी पत्रिका, वृश्चिक आपकी राशि, सूर्य शुक्र की युति आपकी कुंडली के दशम भाव में, बुध और राहु की युति नवम भाव में, नीच का शनि होकर कुंडली के छठे भाव में, लेकिन छठे भाव में शनि अपना अच्छा परिणाम देते हैं। करना क्या है, आपकी सरकारी नौकरी के निमित्त प्रश्न है, तो देखिए यहां पर सरकारी नौकरी की प्राप्ति का प्रबल योग है। अपने प्रयास तेज करिए, क्योंकि सरकारी और प्राइवेट दोनों ही नौकरी का कारक शनि है, जो कि गुरु के साथ नीच अवस्था में छठे भाव में विद्यमान है। तो आपको मेहनत बहुत करनी होगी। अपने प्रयास बिल्कुल तेज रखिएगा, उनमें कोई लापरवाही या कोताही मत बरतिएगा। हो सके तो आप एक शुद्ध सवा छह रत्ती तक का माणिक धारण करिए अपने राइट हैंड की अनामिका उंगली में। भगवान सूर्य के बारह नामों का जाप करिए और हो सके तो आप मंगलवार के दिन मीठी वस्तुओं का दान जरूर करना। तो मित्रों, आज jyotish guru ने उन्हीं प्रश्नों का जवाब दिया जो सुबह छह बज के पैंतीस मिनट पर आपने हमारे साथ jyotish guru लाइव स्ट्रीमिंग में साझा किए थे। मित्रों, जब भी आप कोई प्रश्न पूछें तो अपना नाम जरूर लिखें, जन्म का दिन, महीना, साल, समय और स्थान लिखना बिल्कुल ना भूलिएगा। उसी के बाद आप अपनी समस्या पूछेंगे तो हमें प्रश्न जवाब, प्रश्न का जवाब देने में कोई परेशानी बिल्कुल नहीं होगी। तो मित्रों, आज के प्रश्नों का सभी तो मित्रों आज के सभी प्रश्नों का हम जवाब दे चुके हैं और कल फिर सुबह छह बज के पैंतीस मिनट पर आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और अपनी समस्याओं को साझा जरूर करिएगा। दीजिए इजाजत, जुड़े रहिए ज़ी न्यूज़ के साथ। नमस्कार।